एक रीसेंट इंटरव्यू में Canada के immigration minister mister Mark Miller द्वारा काफ़ी बोल्ड स्टेटमेंट दी गई कि बहुत जल्दी हम इमिग्रेशन लेवल प्लान्स में भी चेंजेस लाने की सोच रहे हैं और ये चेंजेस कॉस्मेटिक नहीं होंगी, ये रियल टाइम चेंजेस होंगी। कहने का मतलब जो परमानेंट रेजिडेंसी है उसमें भी हमें आने वाले टाइम में बहुत जल्दी चेंजेस आती हुई नज़र आ सकती हैं, जो हमने अभी तक टेम्परेरी रेजिडेंट्स के केसेस में देखा है। क्या है सारी बात, आज मैं डिटेल डिस्कशन इस वीडियो में इसी टॉपिक पे करूंगा। स्वागत आप सबका हमारे Youtube के चैनल के ऊपर। मेरा नाम Prithipal Singh Gill, मैं एक लाइसेंस्ड और रेगुलेटेड Canadian immigration Consultant हूं। एक छोटी सी रिक्वेस्ट इस वीडियो को शुरू करने से पहले, अगर आपने हमारे Youtube के चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया या पहली बार आप हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं, मेरी रिक्वेस्ट है प्लीज सब्सक्राइब करें। हम बहुत तरह की updations and information regarding Canada immigration specially regular basis पे इसी प्लेटफॉर्म के थ्रू आपके साथ शेयर करते रहते हैं। सो, हम देख रहे हैं कि बहुत सारी चेंजेस रेगुलर बेसिस पे आ रही हैं Canada की इमिग्रेशन में, जिसमें टेम्पररी रेजिडेंट्स को लेके बहुत सी चेंजेस देखी हमने। पहले हमने स्टूडेंट पे कैपिंग आती देखी, फिर हमने एल एम आई ए जो लो वेज के थे वहाँ पे रोक देखी, फिर जो Visitor to work permit की कन्वर्जन थी आ, थोड़े दिन पहले उसमें हमने उस पर रोक देखी। तो लगातार जो चेंजेस हैं Canada की इमिग्रेशन में वो एक के बाद एक आती जा रही हैं। आ, जहां पहले लिबरल पार्टी की गवर्नमेंट ने सच में बहुत सी liberty the as far as immigration is concern, जिसमें बहुत से स्टूडेंट्स को Canada में आने का मौका मिला, टेम्परेरी फॉरेन वर्कर्स को Canada में आने का मौका मिला, बहुत से विजिटर्स को Canada में आने का मौका मिला और यहाँ आके वर्क परमिट में कन्वर्ट करने का भी मौका मिला। अब लगातार वो सख्ती दिखा रहे हैं। सो रिसेंट एक इंटरव्यू जो आ, मार्क मिलर ने दी है उसमें उन्होंने बात बोली है कि हम बहुत जल्दी जो इमिग्रेशन लेवल प्लान्स हैं उसमें भी चेंजेस लाने की सोच रहे हैं। कहने का मतलब जो परमानेंट रेजिडेंसी है वो भी कहीं ना कहीं अफेक्ट हो सकती है। इस साल चार लाख पचासी हजार फोर लाख एटी फाइव थाउजेंड लोगों को परमानेंट रेजिडेंसी दी जाएगी और नेक्स्ट ईयर ऑनवर्ड्स पाँच लाख फाइव लाख लोगों को परमानेंट रेजिडेंसी के थ्रू Canada के अंदर इनवाइट किया जाएगा। International students, visitors, temporary foreign workers वो इसमें नहीं आते, वो इसके अलावा है। सो, अब जहां पे हमें टेम्पररी रेजिडेंट्स के में काफ़ी कट्स देखने को मिले, सो ये अंदेशा लगाया जा रहा है उनकी बात से कि आने वाले टाइम में कहीं इमिग्रेशन में तो कट्स नहीं नजर आएंगे। उन्होंने स्पेसिफिकली मेंशन किया कि 60% जो हमारी इमिग्रेशन है वो इकोनॉमिक कैटेगरी में है, जिसमें इंटरनेशनल स्टूडेंट्स भी आते हैं, जिसमें फेडरल स्किल्ड वर्कर्स भी आते हैं, जिसमें टेम्पररी फॉरेन वर्कर्स भी आते हैं। सो मैक्सिमम जो इमिग्रेशन है वो इकोनॉमिक क्लास के थ्रू है। सो, अभी देखना पड़ेगा कि क्योंकि नवंबर के अंदर beginning of November immigration level plans announce किए जाते हैं फॉर द नेक्स्ट थ्री इयर्स। अगले तीन साल में कैनेडियन गवर्नमेंट कितने लोगों को परमानेंट रेजिडेंट के तौर पे Canada के अंदर बुलाने जा रही है। ये पहली बार होगा कि टेम्पररी रेजिडेंट्स की जो प्लान है वो भी इस बार शेयर की जाएगी कैबिनेट के अंदर और पार्लियामेंट में कि कितने टेम्पररी रेजिडेंट्स आने वाले तीन सालों में या आने वाले एक साल में इनवाइट किए जाएंगे Canada के अंदर। सो, ये छोटी बात नहीं है, छोटा इंडिकेशन नहीं है। जहां पे हम रेगुलरली कट देख रहे हैं टेम्पररी रेजिडेंट्स के अंदर, तो इमिग्रेशन के अंदर भी कट आते हुए नजर आ सकते हैं। और इवन जस्टिन ट्रूडो जो Canada के प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने भी ये बात बोली है रिसेंटली कि हम चाहते हैं कि जो इमिग्रेशन है वो Canada में रेगुलर रहे, वो पॉजिटिव तौर पे रहे, पर एट द सेम टाइम हम उसको थोड़ा सा रिफाइन करना चाहते हैं। Canada के अंदर अब काफ़ी रेजिस्टेंस है as far as immigration is concerned और नेक्स्ट ईयर इलेक्शंस हैं, तो उनको सामने रख के लिबरल पार्टी की गवर्नमेंट एक के बाद एक ड्रास्टिक एक्शंस ले रही है as far as immigration is concerned. अब ये नहीं पता कि ये इमिग्रेशन का जो लेवल प्लान्स ऑलरेडी अनाउंस किए हैं कि पाँच लाख लोगों को नेक्स्ट ईयर से इमिग्रेशन दी जाएगी, उसमें कितनी की रिडक्शन लेके आई जा सकती है, क्या वो रिड्यूस किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। साइमल्टेनियसली मिनिस्टर ने ये भी बोला है कि हम जो लोग ऑलरेडी Canada के अंदर रह रहे हैं उनको कोशिश करेंगे उनमें से जितने से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हम परमानेंट रेजिडेंसी दे पाएँ। सो, काफ़ी बड़ी न्यूज़ है ये, जहाँ पे रेगुलर रेगुलर बेसिस पे हम टेम्प्रेरी रेजिडेंट्स का जो प्रोग्राम्स हैं अलग अलग उन पे रोक देखते आ रहे हैं या उनमें कट देखते आ रहे हैं, तो आने वाले टाइम पे हमें परमानेंट रेजिडेंसी में कहने का मतलब पीआर या जो इमिग्रेशन है उसमें भी कट आते हुए नज़र आ सकते हैं। सो ये चेंजेस पीएनपी में भी हो सकती हैं और एक्सप्रेस एंट्री के थ्रू भी जो है वो चेंजेस हमें देखने को मिल सकती हैं। इसमें ऐसा नहीं है कि आप ये मत सोचिए कि जो जितनी भी ये बातें की जा रही हैं इसका मतलब ये है कि इमिग्रेशन को रोक दिया जाएगा। इसमें कट किया जा सकता है, इमिग्रेशन हमेशा ही ऊपर भी जाती है और नीचे भी आती है, बट अगर आप जो क्राइटेरिया है अगर वो उसको फॉलो करते हैं और फुलफिल करते हैं तो आपके लिए हमेशा ही चांसेस हैं Canada के अंदर कि आप टेम्परेरी तौर पे भी Canada आ सकते हैं और एज ए परमानेंट रेजिडेंट भी आ सकते हैं। ये अपॉर्चुनिटी थोड़ी बहुत ही कम जरूर हो सकती है, पर ये नहीं है उसमें कोई बहुत सारी ड्रास्टिक चेंजेस आपको फिफ्टी परसेंट फोर्टी परसेंट कट आता हुआ नजर नहीं आएगा। हो सकता है कि दस पंद्रह परसेंट इसमें कट आता हुआ इन फ्यूचर नजर जरूर आए। आपकी कोई फाइल है Canada की, चाहे आप Canada में एज ए परमानेंट रेजिडेंट आना चाहते हो, एज ए वर्कर आना चाहते हो, एज ए Visitor आना चाहते हो, एज ए स्टूडेंट आना चाहते हो, जरूर हमें कंसल्ट कर सकते हो।